हेलो फ्रेंड्स, Unix कमांड के सेक्शन में और थोड़ा और आगे चलते हैं। Unix में सबसे पहले और पावरफुल कमांड है कैल। कैल मीन्स कैलेंडर। आप चाहें तो अपने सिस्टम में सिर्फ डॉलर प्रॉम्प्ट पर कैल लिख करके इंटर करेंगे तो ये कैलेंडर दिखा देगा। लेकिन सवाल है कि कैलेंडर कौन सा दिखाएगा? तो कैल कमांड इतना पावरफुल कमांड है कि आपको करंट, प्रीवियस और नेक्स्ट मंथ का कैलेंडर दिखाता है। मतलब Unix कैल कमांड देने के बाद जो भी करंट मंथ है, डेट है, वो तो दिखाएगा ही, उसके पीछे वाले मंथ का भी दिखाता है और आगे आने वाले मंथ का भी कैलेंडर दिखाता है। और ऐसा नहीं है कि Unix के पास सारा कैलेंडर बना हुआ है, तो वो कैलकुलेट करके करंट डेट और टाइम तो उनके पास होता है, उसके आधार पर उस महीने का कैलेंडर और इसके पिछले महीने का कैलेंडर, नेक्स्ट मंथ का कैलेंडर वो बना करके डिस्प्ले कर देते हैं। तो ये पावर है Unix का, ऑपरेटिंग सिस्टम का, कि आप जो ही सिर्फ कमांड देते हैं वो इमीडिएट आपको कैलकुलेट करके डिस्प्ले कर देता है कैलेंडर। अगर स्पेसिफिक कैलेंडर चाहिए, मान लेते हैं हम लिखते हैं कैलेंडर 11/2020, ऐसी स्थिति में सिर्फ नवंबर माह का कैलेंडर ये डिस्प्ले करेंगे 2020 का, अभी जो करंट मंथ है सिर्फ उसी का डिस्प्ले करेंगे। मतलब यदि आप मंथ और ईयर देते हैं तो उसी मंथ ईयर का डिस्प्ले करेंगे, अदरवाइज वो करंट मंथ, प्रीवियस मंथ और नेक्स्ट मंथ तीनों का कैलेंडर डिस्प्ले करते हैं। तो ये इसका पावर है, ये कैल कमांड के द्वारा किया जा सकता है। और थोड़ा सा आगे बढ़े, बेसिक कैलकुलेशन के लिए देखिए, बेसिक कैलकुलेशन के बहुत सारे कमांड हैं इनके पास। बेसिक कैलकुलेशन में सबसे पहले कमांड आपको डॉलर पॉइंट पर लिखना है बीसी, और ये एक बार नहीं लिखना, बारी बारी से। जैसे अगर मान लेते हैं हम लिखते हैं बीसी ट्वेंटी बाई टू, वो ऑटोमेटिक रिजल्ट देगा टेन। एक कैलकुलेटर स्टार्ट हो गया। फिर से कोई भी कैलकुलेशन आप दे, टेन बाई फाइव वो लिखेंगे टू, और इस कमांड को क्विट करेंगे तो बाहर आ जाएगा, प्रॉम्प्ट पर वापस आ जाएगा। तो इस तरह से बेसिक कैलकुलेशन का काम आप कर सकते हैं। अब बेसिक कैलकुलेशन में सबसे पावरफुल कमांड देखिए क्या है कि आप यहाँ अगर देते हैं बेसिक कैलकुलेशन में for i equal to one, I is less than और equal to ten, I equal to I plus one, यहाँ पर आई दे दें तो आप देखेंगे कि ये प्रिंट करता है one two three up to up to ten, मतलब वन टू टेन की काउंटिंग ये आपको डिस्प्ले कर देंगे। ये फॉर लूप आप लैंग्वेज में पढ़े होंगे सी में, सी प्लस प्लस में, तो विंडो ऑफ डॉस के पास ये कैपेबिलिटी नहीं था, लेकिन Unix या लिनक्स का जो टर्मिनल है कितना स्मार्ट है कि आप ये प्रोग्रामिंग आसानी से कर सकते हैं, यहीं पे डायरेक्ट बेसिक कैलकुलेशन में लूप लगा सकते हैं और लूप के आधार पर ये प्रिंट आउट आपको दिखा देंगे। इसके बाद अगर आप स्क्वायर रूट देख कैलकुलेट करना है तो सीधे इनके पास कमांड है S Q R T, number दे दीजिए थर्टी सिक्स, ये रिजल्ट में आपको सिक्स दे देंगे। साइन वैल्यू, कोसाइन वैल्यू ये भी दे सकते हैं। साइन या कोसाइन वैल्यू में ये ध्यान में रखना होगा कि वैल्यू रेडियन मिलेगा, डिग्री में नहीं देना आपको, रेडियन में वैल्यू देंगे तो जो भी उनका एक्चुअल न्यूमेरिक वैल्यू होगा वो प्रिंट करके दिखा देंगे। तो ये कर सकता है। एक सबसे बड़ा पावरफुल फीचर है इनका, आप इनपुट और आउटपुट दे दे दें I base two O base sixteen. अब यहाँ पर कोई वैल्यू दे दें उसके बाद वन जीरो वन जीरो, मतलब बेसिक कैलकुलेशन में अगर आपने input base, I base means input base आप रखे हैं बाइनरी में, आउटपुट आप चाहते हैं आउटपुट का बेस सिक्सटीन, यहाँ पर इक्वल टू लगा देंगे आप, आउटपुट बेस सिक्सटीन में चाहते हैं तो ऑटोमेटिकली जो ही बाइनरी देंगे इनका कन्वर्सन करके ये आउटपुट में ये डिस्प्ले कर देगा। मतलब नंबर सिस्टम का कन्वर्सन भी आप बेसिक कैलकुलेशन में ही कर सकते हैं, ठीक उसी तरह जैसे कैलकुलेटर में किया जाता है, कैलकुलेटर में आप बेस कन्वर्सन कर सकते हैं, तो Unix के टर्मिनल पर भी ये काम किया जा सकता है। अगर आप चाहें तो फैक्टर भी कैलकुलेट कर सकते हैं। फैक्टर कैलकुलेट करने के लिए मान लेते हैं हम लिखते हैं फैक्टर फैक्टर के बाद लिखिए फिफ्टीन, ये फाइव एंड थ्री इस तरह से लिख देंगे। फिफ्टीन का फैक्टर फाइव और थ्री ही होता है। तो इस तरह से फैक्टर कैलकुलेट कर सकते हैं। इस तरह के बहुत छोटे छोटे कमांड हैं जिनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक सबसे ज़्यादा पावरफुल कमांड जो एग्जामिनेशन में अक्सर पूछा जाता है वो है grep. Globally search a regular expression and point it. मतलब जैसे गूगल सर्च है तो गूगल सर्च की तरह ही यहाँ पर ग्रेप कमांड है, ये किसी भी पॉइंट को सर्च कर सकता है। शर्त यह है कि किसी पर्टिकुलर टर्मिनल में ग्लोबली, मान लेते हैं किसी टर्मिनल से कोई यूजर लॉगिन करता है, उसमें बहुत सारा काम करता है, फाइल बनाता है, फोल्डर बनाता है, अलग-अलग फाइल अलग-अलग फोल्डर है। आप किसी भी इमेज को आप चाहें तो जैसे ग्रेप कोई नाम है मान लेते हैं ए एस एम फाइल है, तो इसको आप सर्च कर सकते हैं। अब ये S M A S M file जिस टर्मिनल से आप लॉगिन करते हैं उस टर्मिनल के हर लोकेशन, हर फाइल फोल्डर, सब फोल्डर में सर्च करके अगर वो मिलता है तो आपको डिस्प्ले करेगा, उसको रिप्रेजेंट करेगा। तो ये ज़्यादा पॉपुलर कमांड है ग्रेप, जिसका इस्तेमाल आप करेंगे। बेसिक कैलकुलेटर का है, सिंपल कैलेंडर का है, फाइल क्रिएट करना, एडिट करना, चेंज करना, कॉपी करना, रिमूव करना, डायरेक्टरी क्रिएट करना, डायरेक्टरी में मूव करना, सीडी, ये सारे बेसिक कमांड हैं जिनका इस्तेमाल आप करेंगे और आपको जाननी चाहिए। इस तरह से आप बेसिक Unix के प्रैक्टिकल का काम कर सकते हैं। ऐसे बुक को आप पढ़ेंगे, उसमें बहुत सारे कमांड हैं, हर कमांड के विषय में डिटेल जानने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ बेसिक कमांड जो है उनका बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। और स्पेसिफिक किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाएंगे तो आपको वहाँ पर ट्रेनिंग दी जाएगी कि कौन-कौन से कमांड की क्या ज़रूरत है, कि जो इम्पोर्टेंस होता है उसके ऊपर वो लोग ट्रेनिंग देते हैं, उस पर काम करते हैं। तो ये जो बेसिक कमांड्स हैं इनके विषय में आप जानेंगे। और यहाँ पर आकर के हम लाइनक्स के लेक्चर को कंप्लीट करते हैं। लाइनक्स के आप पूरे ऑपरेटिंग सिस्टम का लेक्चर हम अब यहाँ से वाइंड अप करेंगे। इसमें आप देखेंगे, समझेंगे। अगर इसके बाद भी कोई प्रॉब्लम है, कुछ ऐसा कमांड है जो आपको समझ में नहीं आता है, तो आप हमसे कांटेक्ट करेंगे, हम उसके डिटेल के विषय में आपको अगर ज़रूरत होगी तो वीडियो बनाएंगे, और नहीं तो आप डायरेक्ट हम रिप्लाई देंगे, आपको बताएंगे, ताकि आपको कोई समस्या आगे ना हो। तो इस लेक्चर को यहीं पे कंप्लीट करते हैं। लगातार पढ़ते रहिए, समझते रहिए। कमांड तो बहुत सारे हैं, दो तीन सौ कमांड हैं, लेकिन जो मोस्ट पावरफुल और स्पेसिफिक कमांड है जिसकी ज़रूरत अक्सर पड़ती है या यूज करते हैं, एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं विशेष करके, उनके विषय में हमने आपको बताया। और पढ़ाई का अंत यहाँ नहीं होगा, यहाँ से और आगे चलेंगे और धीरे-धीरे आप सीखते जाएंगे। ये सीखने की सिर्फ शुरुआत है, हमने स्टार्टिंग कर दी है, बाकी आप जितना मेहनत करके सीखना चाहें सीख सकते हैं। तो इस लेक्चर को यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आगे बुक को रेफरेंस बुक आपको दिए गए हैं, वो रेफरेंस बुक को पढ़िए, उसके बाद कोई दिक्कत होगी तो फिर आप कांटेक्ट करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।